बहुत लोग पूछते हैं कि आप नॉनवेज नहीं बनाती हैं, तो मैं वेजिटेरियन हूँ, लेकिन आज मैं एक ऐसी बिरयानी बनाने वाली हूँ जो कि नॉनवेज को भी मात देगा, इतनी स्वादिष्ट बन करके तैयार होगी। और अगर घर में मेहमान आएंगे और आप उन्हें बना के खिलाएंगे ना, तो यकीन ही नहीं करेंगे कि ये बिरयानी आपने घर में बनाई है, इतनी ज़्यादा स्वादिष्ट और लजीज बन करके तैयार होती है। तो बिरयानी बनाने के लिए सबसे पहले हम चावल को सोख होने के लिए रखेंगे एटलीस्ट थर्टी मिनट्स के लिए, तभी जो बिरयानी एकदम खिली खिली बन करके तैयार होगी। और आप अच्छे ब्रांड का लॉन्ग ग्रेन बासमती राइस लें, इससे बिरयानी बहुत ही अच्छी बनती है। तो मैंने यहाँ पर डेढ़ कप के करीब चावल लिया है और आपको बिरयानी मतलब राइस को बहुत ज़्यादा रगड़ रगड़ के नहीं धोना है, तीन चार बार आप हल्के हल्के हाथों से राइस को धोएं और पानी डाल करके उसे रख दें आधे घंटे के लिए सोख होने के लिए। तो मैं यहाँ पर बना रही हूँ mushroom biryani. तो आप चाहें तो इसी तरीके से और भी अलग-अलग वेजिटेबल्स की बिरयानी बना सकते हैं, लेकिन कभी मशरूम की बिरयानी ट्राई कीजिएगा, बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है खाने में। तो मैंने यहाँ पर दो पैकेट मशरूम लिए हैं, तकरीबन साढ़े तीन सौ से चार सौ ग्राम के करीब होगा। और इसे मैंने अच्छे से तीन चार बार धो लिया है क्योंकि मशरूम में काफ़ी ज़्यादा गंदगी होती है। तो आप अच्छे से उसे क्लीन कर ले और कोशिश करें ना कि फ्रेश मशरूम लेने की। अब आपको पता कैसे चलेगा कि फ्रेश मशरूम कौन से हैं, तो जो मतलब फ्रेश रहते हैं ना वो वाइट वाइट दिखते हैं, बहुत अच्छे, मतलब एकदम क्लीन लगते हैं देखने में ही। और जो थोड़े पुराने होते हैं ना वो ब्लैक हो जाते हैं। तो मशरूम को मैंने यहाँ पर धुल करके साइड में रख दिया है। और अभी मैं यहाँ पर चॉप कर रही हूँ अनियन, जिसकी मैं बिरिस्ता बनाऊँगी। मतलब अनियन को हम फ्राई करेंगे, जो कि बिरयानी में एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है। तो जो प्याज है ना, आप उसे बहुत ज़्यादा पतला या फिर बहुत ज़्यादा मोटा ना काटें और ध्यान रहे एक ही साइज़ में काटें, इससे वो एक तरह के कुक होंगे और अच्छे से एकदम प्रॉपर तरीके की आपकी बिरिस्ता बन करके तैयार होगी। तो मैंने यहाँ पर सारे प्याज के लच्छे को इस तरह से खोल लिया है। कढ़ाई मैंने चार चम्मच के करीब तेल ऐड किया था। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए ना तो हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पे हमें क्या करना है ना कि प्याज को अच्छा सा एकदम लाइट ब्राउन होने तक पकाना है, मतलब क्रिस्प कर लेना है। तो अभी तो स्टार्टिंग में ही डाला है तो बीच-बीच में चलाएंगे, अभी कंटिन्यूअसली चलाने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपको ध्यान रखना होगा। जब तक इधर हमारे प्याज फ्राई हो रहे थे, मैंने इधर जो मशरूम थे ना वो भी चॉप कर लिए हैं। और मशरूम को सिर्फ मैंने दो टुकड़ों में ही किया है क्योंकि बहुत ज़्यादा छोटे-छोटे कर देने से ना जब हम बिरयानी में डालते हैं ना तो पता ही नहीं चलता है। वैसे तो मशरूम मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, आप लोगों में से बहुत सारे लोगों को मशरूम बहुत पसंद होगा, कमेंट करके बताइएगा। और इधर जो देखिए प्याज है ना वो बहुत ही अच्छे से लाइट कलर आ गया है इनमें। तो हम क्या करेंगे ना, प्याज को निकाल लेंगे, इससे ज़्यादा आपको नहीं फ्राई करने हैं। ये अभी सॉफ्ट लगेंगे आपको, लेकिन जैसे ही ठंडे होंगे ना एकदम क्रिस्प हो जाएंगे। इससे ज़्यादा आप मतलब प्याज को तलेंगे ना तो जल जाएंगे।
अच्छे से तेल को गा मतलब निचोड़ करके मैंने निकाल लिया, थोड़ा सा फैला के रख दिया ताकि वो अच्छे से ठंडा हो जाए। इधर मैंने धनिया और पुदीना लिया, इसे मैं बारीक यहाँ पर चॉप कर रही हूँ। और हल्का सा मैंने गुनगुना दूध लिया है, तकरीबन तीन चार चम्मच के करीब। थोड़े से केसर के धागे ऐड किए हैं इसमें, जो कि हम बिरयानी में ऐड करेंगे। और इस तरह से आप दूध में केसर के धागे ऐड करके ऐड कीजिएगा ना, उसका अलग ही फ्लेवर होता है। मार्केट में ऐसा आपको नहीं मिलेगा। और इधर मैंने चावल बॉईल करने के लिए पानी चढ़ा दिया है। पानी की क्वांटिटी आप हमेशा ही ज़्यादा रखिएगा, जिससे कि चावल एकदम खिले खिले बनेंगे। अब मैं इसमें कुछ खड़े मसाले ऐड कर रही हूँ। दालचीनी, तेज़पत्ता, चक्री फूल, हरी इलायची, बड़ी इलायची, काली मिर्च, थोड़ी सी शाह जीरा, मिर्च ऐड किया मैंने दो। साथ ही तीन चार धनिया के डंठल ऐड करेंगे, जिससे कि बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। एक चम्मच के करीब तेल, नमक और नींबू का रस ऐड करेंगे, जिससे कि चावल एकदम खुशबूदार बनेंगे और खिले खिले बनेंगे। अदरक मिर्च लहसुन का पेस्ट बनाएंगे। उसके साथ ही जो प्याज हमने तल के रखे थे ना, वो इसमें ऐड कर देंगे। आधा आधा हम बाद में यूज़ करेंगे और सारी चीज़ों को यहाँ पर क्रश कर लेंगे। आप चाहें तो ये प्रोसेस मिक्सर में भी कर सकते हैं। एक बार इस तरह से बिरयानी आप ट्राई कीजिएगा, आप अपनी उंगलियां चाट जाइएगा। इधर जो पानी थे ना, वो भी बॉयल हो गए थे, तो हम क्या करेंगे कि चावल में से सारा पानी निकाल लेंगे और इसमें ऐड कर देंगे। तो आपको ज़्यादा यहाँ पर चावलों को चलाना नहीं है, छेड़ना नहीं है, नहीं तो जो चावल है ना टूटना शुरू हो जाएंगे। और अब आपको ना एकदम हाई फ्लेम करके जो चावल है ना उसे घड़ी देख करके आपको छः से सात मिनट तक के लिए पकाना है। इतने देर में जो चावल है ना बहुत ही अच्छे से पक जाते हैं, मतलब बहुत ही अच्छे से नहीं, मतलब बिरयानी लायक, जैसे कि हमें एट्टी परसेंट तक चावल कुक चाहिए होते हैं, बिल्कुल वैसे ही पक करके तैयार हो जाएंगे। तो इधर मैंने सब्जियां भी निकाल ली है और ये देखिए जो चावल है एकदम खिले खिले हैं। चावल यहाँ पर बिरयानी के लिए दबना नहीं चाहिए, सिर्फ टूटना चाहिए, आपको यही बात का ध्यान रखना है। देखिए जो चावल है इधर हो गए हैं। जब भी आप एक बार चावल डाल दें पानी में तो आप ध्यान रखें चावलों को ज़्यादा कुक ना करें। तो इधर जो चावल है पानी में से मैंने अलग कर लिया है।
अब
इधर हम मशरूम मैरिनेट कर लेते हैं। तो मैंने इसमें थोड़े से गाजर और फ्रोज़न मटर ऐड किए हैं। आपके पास नहीं हो तो फ्रेश वाले भी ऐड कर सकते हैं। साथ ही इसमें बारीक कटा हरा धनिया और पुदीना की पत्ती ऐड करेंगे और थ्री बाय फोर कप के करीब मैंने यहाँ पर फिटा हुआ दही ऐड किया है। दो चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और दो चम्मच मैंने यहाँ पर बिरयानी मसाला ऐड किया है। अब इसमें ऐड कर देंगे दो चम्मच के करीब नमक। बिरयानी मसाला आप अच्छे क्वालिटी का ऐड कीजिएगा, जिससे कि टेस्ट अच्छा आएगा और खाने में भी अच्छा लगेगा। और इधर जो हमने अदरक मिर्च और वो प्याज हमने क्रश करके रखे थे ना, वो ऐड कर देंगे सारा, और साथ ही आधा नींबू का रस।
अब क्या करेंगे, यहाँ पर मशरूम को, सारी चीज़ों को एक बार मिक्स कर लेंगे। तो इधर ये ना Spatulla से मिक्स ही नहीं हो रहा था, मतलब Spatulla से अच्छे से मिक्स नहीं होता है। तो आप क्या करें ना कि हाथों से इसे मिक्स करें, बहुत ही अच्छे से दही यहाँ पर कोट होगी। मशरूम को मैरिनेट करने के बाद आपको इसे बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, तुरंत ही हम क्या करेंगे, इसे पकाएंगे। तो जिसमें हमने प्याज तला था ना, वो तेल मैंने थोड़ा सा कम कर लिया है और उसी में हमने मशरूम को ऐड कर दिया है। अब क्या करेंगे, एकदम हाई फ्लेम पर मशरूम को हमें पकाना है। अगर आप लो फ्लेम पे मशरूम को पकाएंगे ना तो इतना ज़्यादा पानी रिलीज़ होगा कि आपको इसे ही पकाने में आधा घंटा लग जाएगा। तो देखिए इधर पानी तो रिलीज़ हुआ है, मतलब क्योंकि हमने दही वगैरह ऐड की थी, लेकिन कम होगा अगर आप इसे हाई फ्लेम पे पकाएंगे। आप देख सकते हैं जो मशरूम है कितनी ज़्यादा लजीज लग रही है, अभी से ही खाने का मन हो रहा है मुझे तो। तो इसे ना आप नॉर्मली रोटी के साथ भी खा सकते हैं। और यहाँ देखिए मतलब जो दही का पानी था ना बिल्कुल सूख सा गया है। अब हम क्या करेंगे, इसे लेयर करेंगे। तो मैं इसे हांडी में बना रही हूँ, तो हांडी को पहले गर्म कर लिया है मैंने। अगर आपके पास नहीं होना तो आप किसी भी पतीले में बना सकते हैं या फिर कुकर में भी बना सकते हैं, लेकिन एक बार हांडी में बना करके देखिएगा, बहुत ही गज़ब का टेस्ट आता है। अब जो मशरूम थे ना वो हम क्या करेंगे कि आधा डाल देंगे हांडी में पहले तले में, जिससे कि ये बिल्कुल भी मतलब जले नहीं, क्योंकि राइस अगर आप नीचे ऐड कर देंगे तो बिल्कुल भी पानी नहीं होता है और जलने का ज़्यादा डर होता है। तो आप पहले सब्जियां ऐड करें, उसके बाद मैंने यहाँ पर चावल ऐड किए हैं। चावलों को भी हम क्या करेंगे ना कि आधा ही ऐड करेंगे, दो लेयर में बना रही हूँ, मतलब चार लेयर में। अब यहाँ पर ऐड करेंगे केसर वाला दूध, और आप इस तरह से एक बार बनाइएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। मतलब अगर आप मार्केट से खाते हैं ना तो आप वो भी खाना भूल जाएंगे। अब मैंने यहाँ पर थोड़े से ऐड किए हैं बिरिस्ता, अदरक, नहीं सॉरी मतलब पुदीना धनिया ऐड किया है, अदरक बोल रही हूँ। अब इसमें बाकी की सब्जियाँ ऐड कर देंगे जो हमने बचा के रखी थी, और इसे ना क्या करेंगे आप फैलाते हुए ऐड कीजिएगा ताकि सब्जियाँ चारों तरफ इक्वली रहे। बाकी का चावल हम ऐड कर देंगे और उसके बाद फिर से वही प्रोसेस हम रिपीट करेंगे, जैसे केसर वाला दूध, तला हुआ प्याज और बारीक कटा हुआ धनिया, पुदीना, और ऊपर से हम क्या करेंगे थोड़ा घी ऐड करेंगे। आप चाहें तो जो प्याज हमने तले थे ना वो तेल भी ऐड कर सकते हैं। थोड़ा फ्लेवर के लिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ रोज़ एसेंस, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन एक बार ऐड कीजिएगा ना तो एकदम मार्केट की तरह लगेगा खाने में, मतलब फ्लेवर आएगा, मार्केट से भी बेहतर ही बनेगा। और यहाँ पर अब मैं ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा बिरयानी मसाला। तवा चढ़ाया है और तवे को हम गर्म कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें क्या करेंगे ना कि अपनी हांडी रख देंगे और ढक्कन ढक देंगे। ढक्कन को प्रॉपर सील करने के लिए मैं यहाँ पर आटे का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें ना तो कोई भी मतलब एल्युमिनियम फॉयल वगैरह भी रख करके ढक्कन ढक सकते हैं, लेकिन इस तरह से और भी अच्छा लगता है, एकदम ऑथेंटिक टेस्ट आता है। तो यहाँ पर क्या करेंगे ना कि हम इसे आराम से 20 मिनट तक के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि हम इसमें अच्छा सा दम दे सकें। बिल्कुल भी हड़बड़ी ना करें, जो बिरयानी है कभी नहीं जलेगा अगर आप फ्लेम को एकदम लो रखेंगे तो।
जब तक उधर बिरयानी में दम लग रहा है, मैं इधर रायता बना ले रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर दही फेंट लिया, उसमें थोड़ी सी चटनी ऐड की है, हरी वाली, मतलब धनिया पुदीना की चटनी थी। साथ ही बारीक कटा हुआ प्याज, टमाटर, नमक और भुने जीरे का पाउडर। और यहाँ पर हमारा इंस्टेंट रायता बन कर के तैयार हो गया है। और बिरयानी को दम देते हुए 20 से 22 मिनट हो गए थे और मुझे बहुत तेज़ की भूख लग रही थी। देखिए यहाँ पर जो बिरयानी है कितनी गज़ब की लग रही है देखने में। और आप जब भी बिरयानी निकालें ना तो एक साइड से करछी को डालें या फिर झारे को डालें, राइस बिल्कुल भी नहीं टूटेंगे। और आप देख सकते हैं जो बिरयानी हमारी कितनी खिली खिली बन करके तैयार हुई है, बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। एक बार ट्राई करके देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। वैसे बिरयानी की रेसिपी मैंने ऑलरेडी पहले भी एक शेयर की हुई है, वो veg biryani थी। ये दम हांडी mushroom biryani ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में। Bye bye.